नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं तत्व और यौगिक में अंतर, different between elementandcompound। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। दोस्तों, तत्व और यौगिक में अंतर बताने से पहले मैं आपको बताता हूं तत्व क्या हैं। वे वस्तुएं जो शुद्ध अवस्था में पाई जाती हैं और जिनमें कोई मिलावट नहीं होता है उसे हम तत्व कहते हैं। जैसे hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon, phosphorus, chlorine, bromine, iodine, sodium, oxygen और गंधक। ये सभी जो हैं आपको तत्व हैं। यौगिक compound, जब दो या दो से अधिक तत्व किसी निश्चित अनुपात में मिलकर एक नया पदार्थ बनाते हैं तो उसे हम यौगिक कहते हैं। जब दो या दो से अधिक तत्व किसी निश्चित अनुपात में मिलकर कोई भी नया पदार्थ बनाते हैं तो उसे हम यौगिक कहते हैं। जैसे पानी हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन का क्या है, यौगिक है। दोस्तों, अब आपको बताएंगे तत्व और यौगिक में अंतर, difference between elementandcompound। तत्व, तत्व का निर्माण एक प्रकार के परमाणुओं से मिलकर होता है। यौगिक, यौगिक का निर्माण दो या दो से अधिक परमाणुओं से मिलकर होता है। तत्व, तत्वों की संख्या लगभग 112 है, जबकि यौगिकों की संख्या बहुत अधिक है। तत्व के तत्व के गुणधर्म उसके सूक्ष्मतम कण यानी कि परमाणु के कारण होते हैं। यौगिक के गुणधर्म उसके सूक्ष्मतम कण अणु के कारण होते हैं। तत्व में परमाणु के कारण होते हैं और यौगिक में अणु के कारण होते हैं। तत्व भौतिक और रासायनिक क्रियाओं के द्वारा सरल पदार्थों में विघटित नहीं होता है। यौगिक को भौतिक और रासायनिक क्रिया के द्वारा सरल पदार्थों में विघटित किया जा सकता है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हमारा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।